चलिए ये क्वेश्चन देखेंगे। क्या क्वेश्चन विजुअल है हर किसी को बताइए, क्वेश्चन विजुअल है आपके सामने, पढ़ ले क्वेश्चन। कहता है prepare estimating net working capital requirement, zero company का नाम है, द डेटा गिवन। कहता है रॉ मटेरियल 100 रुपए का है, लेबर 40 रुपए का और ओवरहेड, और ये एक यूनिट की कॉस्ट है। अगर एक यूनिट बनाएंगे तो रॉ मटेरियल 100 रुपए का लग जाएगा, लेबर लग जाएगा 40 का, 80 का ये लग जाएगा। The following information are available, जो हमारे पास एडिशनल इंफॉर्मेशन है। कहता है एक यूनिट बेचेंगे हम कितने का, 240 रुपए का। एक यूनिट हमने 240 रुपए का बेचना है। आगे कहता है सर लेवल ऑफ एक्टिविटी, हम पूरे साल में इतने यूनिट का काम करने वाले हैं। और आगे आप डेटा जो देखोगे वो कुछ वीक्स में गिवन है। कहता है रॉ मटेरियल ना हमें स्टॉक के अंदर 4 हफ्तों का रखना है रॉ मटेरियल। तो भैया अगर आप 4 हफ्तों का रॉ मटेरियल रखेंगे तो उतनी working capital चाहिए, यानी जितना स्टॉक आप होल्ड करेंगे उतनी तो working capital चाहिए आपको। कहता है रॉ मटेरियल इन स्टॉक के बाद कहता है work in progress assume 100% stage पे कंप्लीशन मटेरियल होगा एंड 50% लेबर एंड ओवरहेड। अगर ये लाइन नहीं भी कहता तो हमने सीख लिया था कि भैया वर्क इन प्रोग्रेस के अंदर मटेरियल तो 100% होता है और जो लेबर होता है वो 50% ही रहेगा और ओवरहेड भी। सर इसको 2 हफ्ते लग जाते हैं, इसके लिए 2 हफ्ते का पैसा इंतजाम करना है। फिनिश गुड्स के लिए 4 हफ्ते लग जाते हैं। Credit allowed to supplier, supplier by supplier, creditor की बात चल रही है, लाइबिलिटी के लिए 4 हफ्ते हैं और डेटर को हम देते हैं 8 हफ्ते। Lag in payment, lag in payment का मतलब आउटस्टैंडिंग, लैग इन पेमेंट मतलब आउटस्टैंडिंग, पेमेंट ऑफ वेजेस, तो कहता है 1 एंड वन एंड हाफ यानी 1.5 हफ्ते की बात चल रही है।
ओवरहेड के बारे में कुछ नहीं बोला। कैश और बैंक में हमारे पास बैलेंस अवेलेबल है। अज्यूम दैट प्रोडक्शन आपका sustained during 52 week of the year, हफ्ते में 50, 52 वीक है महीने साल में, और उसी के अकॉर्डिंग कराया जाएगा, ठीक है। तो अगर हम देखें इसको, सारी चीजों को हमने एक बार समझ लिया, इसी को हम क्या करेंगे सर, जो फॉर्मेट सीखा है उस फॉर्मेट में कर देते हैं। सर 15 मार्क्स के क्वेश्चन है, और मैं ज्यादा से ज्यादा मैं बिलीव पता है किसमें करता हूं कि बच्चों को ना कॉन्सेप्ट पूरा समझा दो और उसके बाद सीधा सीधा एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस करा दो, तो बच्चे के ना क्वेश्चंस खत्म हो जाते हैं लगभग कि सर ऐसा पेपर में आएगा क्या, ये आया हुआ क्वेश्चन है एग्जाम। चलिए सर पहला ए पार्ट ले लेंगे, करंट एसेट्स। ध्यान दीजिएगा मैं वर्किंग नोट भी ना इसी के अंदर कर दूंगा सो that आपको क्लियरली समझ में आ जाए। करंट एसेट्स में सबसे पहले मटेरियल, सर मटेरियल का इंतजाम जो करना है ना हमें, वो करना है 4 हफ्तों का। तो साल का जो कंजम्पशन है 1,04,000 है। इसको डिवाइड अगर 52 से कर दे तो ये कितने टाइम का आ गया, एक हफ्ते का। इंतजाम कितने हफ्ते का करना है हमें, 4 हफ्ते का। ये तो आ गया यूनिट, ठीक है। और एक यूनिट कितने का है, या फिर आप इसको ऐसे कर सकते हैं, 1,04,000 है, इसको पहले ही डिवाइड कर लीजिए 52 से, इजी हो जाएगा थोड़ा। तो क्या आ जाता है 52 से डिवाइड करने के बाद, हाँ 52 से डिवाइड करेंगे तो कम होना चाहिए। नहीं, इसका बताओ क्या आ रहा है, ये आपने बताया 8 लाख, ये 2000, यानी 2000 यूनिट हमें जरूरत पड़ेगी एक हफ्ते में। तो सिंपल कर सकते थे 2000 और 4 हफ्ते इंटू 100, तब भी यही आएगा। अगला पॉइंट होगा सर WIP। WIP में क्या क्या लगेगा, मटेरियल, लेबर। सवाल कहता है ये दो हफ्ते में कामकाज चलेगा, कितने टाइम में? दो हफ्ते में। तो अगर टू वीक में चलेगा तो दो हजार वन वीक का है आपका, तो मैं इसको ऐसे कर सकता हूं दो हजार इंटू में टू और सौ रुपए, दैट इज कितना आ जाएगा? चार, चार लाख आ जाएगा। लेबर भी दो हजार, दो हफ्ते के लिए चार हजार यूनिट पे काम, और लेबर की जो कॉस्ट है वो है चालीस, लेकिन सर चालीस तो नहीं आएगी यहां, फिफ्टी परसेंट लेंगे ना, तो कितना आ गया ये? अस्सी हजार। आप कैलकुलेट करते जाइएगा। ओवरहेड भी देखें तो दो हजार, दो हफ्ते, सभी दो हफ्ते रहेंगे, और कितने का है? अस्सी, लेकिन इसका भी क्या लेंगे? फिफ्टी परसेंट। टोटल कर लीजिए एक बार आप। थर्ड पॉइंट है फिनिश गुड्स। फिनिश गुड्स छह लाख। और साहब मैंने फिनिश गुड्स में आपको क्या बताया था? फिनिश गुड्स में बताया था कि सब कुछ हंड्रेड परसेंट होगा, और फिनिश गुड्स के लिए सवाल खुद कह रहा है कि भैया चार हफ्ते आपको स्टॉक संभाल के रखने होंगे। तो फिनिश गुड्स का अगर मैं निकालूं यहां पे तो कैसे निकलेगा सर? फिनिश गुड्स में सर दो हजार यूनिट है एक हफ्ते का, हमें कितने हफ्ते का संभालना है? चार हफ्ते का। और अगर मैं रेट की बात करूं तो सर रेट क्या आएगा? रेट सबको ले लेंगे हंड्रेड परसेंट, तो मैं सबको अलग अलग करूं कि मटेरियल, लेबर, ओवरहेड, इससे बेहतर है मैं डायरेक्टली दो सौ बीस रुपए ले लेता हूं। दे रखा है दो सौ बीस। फिनिश गुड्स हमेशा कॉस्ट प्राइस पे होगा, ठीक है ना, हमेशा किस पे लेंगे सर? सेलिंग प्राइस बस ऐसा ही है, इसका तो कोई वैल्यू नहीं रहती क्वेश्चन, क्योंकि हमें सेलिंग प्राइस पे नहीं पैसे की जरूरत है, कॉस्ट प्राइस पे पैसे की जरूरत है। समझे बात? तो अगर यहां टोटल करते हैं दो हजार इंटू चार और ये, तो क्या आता है? कितने?
इसके बाद अब आ जाएगा हमारा कौन सा डेटर, क्या आ जाएगा डेटर। डेटर की भी अगर हम बात करें तो सर 2000 यूनिट अब चेक करेंगे कि हम कितने दिन का उधार देने के लिए तैयार हैं। तो क्रेडिट अलाउड टू डेटर कहता है सवाल में कितने हफ्ते, इंटू 8, और सामान सेलिंग प्राइस पे नहीं लेना, हमेशा कॉस्ट पे लेना है। डेटर भी है तो डेटर हमें कॉस्ट का इंतजाम करना है, तो डेट इज हमारा 220। लेकिन सर डेटर तो सेलिंग प्राइस पे बनता है, लेकिन हम यहाँ पे कॉस्ट पे कंसीडर करेंगे ऑलवेज। जब क्वेश्चन कहेगा सेलिंग प्राइस पे करो तभी करना है। 35 लाख। इसके बाद कैश, सवाल में खुद ही कह रहा था cash. Now gross working capital आ गया, ग्रॉस working capital, इन सबको जोड़ देंगे, ग्रॉस working capital आ गया। फिर हमें क्या देखना है sir, current liability
Six seven four five triple
6745 ये आ गया, ठीक है। अब क्या देखना है, current liability. Current liability sir, current liability में क्या क्या आएगा, पहले मटेरियल। अब हमें सप्लायर कितने टाइम का अलाउड कर रहा है सर, 4 हफ्ते। तो सर मटेरियल कितने लगेंगे, 2000 यूनिट, 4 हफ्ते का 100 रुपए, 8 लाख। अब lag payment in wages, sir overhead कोई आउटस्टैंडिंग रहा ही नहीं है, वेजेस, तो वेजेस का कहता है आपका 1.5 हफ्ता है, ऐसे लिखा हुआ है वन वन बाई टू, तो इसको 1.5 हफ्ता बोलो या 1.5 भी बोल सकते हो, ठीक है। तो 2000 इंटू में 1.5, और जो हमारा वेजेस है वो कितने का है, 40 रुपए का, बताइए। That is current liability sir 9 lakh अब हमें working capital निकालना है, और कौन सा working capital होता है? नेट working capital. अब हमें निकालना है नेट working capital. तो क्या कर दें, ए माइनस में बी, आप बी इसका नाम बोल रहे हो और ए इसका नाम बोल रहे हो, ठीक है। ए के टोटल में से बी को माइनस कर देंगे, तो आप जब माइनस करेंगे सड़सठ लाख पैंतालीस हजार में से नौ लाख बीस हजार, तो क्या आता है? फिफ्टी, फिफ्टी एट लाख। तो ये सवाल आप करोगे तो आपको पंद्रह नंबर मिल जाएंगे। देखिए, देखो बुक की पीडीएफ अवेलेबल नहीं होती, बुक आपको बाय करना पड़ेगा। मैं जो क्वेश्चंस कराऊंगा वो मैं टाइप करवाता हूं, तो वो मैं वैसे नोट्स पे दे ही रहा हूं।
समझाने कि जैसे मटेरियल लेबर फिफ्टी परसेंट लेता है तो आपने पूरा टोटल कैसे जोड़ दिया?
ये फिफ्टी तो लिया,
हाँ, तो नीचे फिनिश
आपके वर्क इन प्रोग्रेस में तो तीन कंपोनेंट्स लग रहे होंगे ना, तो वर्क इन प्रोग्रेस तो इतना पैसा फंसेगा हमारा, जिसमें मटेरियल में फंस जाएगा चार लाख जो कि लग गया, और लेबर में फंसने वाला ज्यादा था लेकिन हम एवरेज लेंगे तो अस्सी हजार, और ओवरहेड में एक साठ, तो सबको जोड़ के working capital हमारे दो हफ्ते में छह लाख चालीस हजार रुपए चाहिए ही चाहिए, जो कि मशीन पाइपलाइन में चलता रहता है वो।
कैसे?
अब माल तैयार हो गया तो अब लेबर उसमें कौन सा मेहनत करेगा। इस क्वेश्चन में किसी को डाउट? सेलिंग प्राइस का रोल क्या है? कई बार आपको क्वेश्चन में सेलिंग प्राइस के बेस पे कह देता है कि सेलिंग प्राइस का टेन परसेंट रॉ मटेरियल है, ट्वेंटी परसेंट लेबर है, तो उसके काम आएगा। बाकी अगर बोला जाए आपको कि आप निकालिए working capital और आपको डेटर जो कंसीडर करना है वो सेलिंग प्राइस पे कंसीडर करना है, सवाल खुद कहेगा, तो बस डेटर जहां हमने दो सौ बीस लिया उसको दो सौ चालीस से मल्टीप्लाई करके निकालेंगे, बस ये रूल रहेगा हमारा। अगर सपोज करो मैं यहां लिख देता, बताना मुझे, यहां पे मैं लिख देता डेप्रीशिएशन दस रुपए, तो जो ओवरहेड मैंने यहां अस्सी लिया है ना, तो वो सत्तर लेके करते हैं हम बस, ठीक है ना। एग्जाम के अंदर पॉपुलर क्वेश्चन रहता है, वो डाल देते हैं डेप्रीशिएशन को।
हाँ मैं क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए अभी मैं कुछ दिनों तक पीडीएफ दे दूंगा। समझ में आया हर किसी बच्चे को? किसी का डाउट है तो बताइए इसमें, नहीं तो हम आगे बढ़ें। किसी का डाउट है इसमें? क्लियर? तो आप देखेंगे जो हमने working capital का फॉर्मेट बनाया एज इट इज वहां पे चले। और ये कौन सा working capital है सर? एस्टिमेटिंग working capital. इतने पैसे की जरूरत पड़ सकती है हमें पूरे साल के दौरान रखना। मतलब क्या है सर इसका? इतने पैसे आपको रखने ही रखने हैं। अगर इतने पैसे नहीं रखोगे ना तो आपका कुछ ना कुछ लॉस होगा, किसी का पेमेंट डिले होगा, किसी का कुछ होगा। एनी टाइम इतने पैसे होने चाहिए।